नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका हमारे खास पेशकश में। हिंदू पंचांग के अनुसार ये हर वर्ष कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि पर धनतेरस मनाई जाती है। कार्तिक कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी पर धन्वंतरी देव का अवतरण हुआ था और इस दिन धन्वंतरी देव की पूजा भी की जाती है। इस साल ये 2 नवंबर को मनाया जा रहा है। इस दिन सभी घरों में भगवान विष्णु के धन्वंतरी अवतार की पूजा अर्चना की जाती है। शास्त्रों के अनुसार धनतेरस के दिन ही भगवान धन्वंतरी पृथ्वी पर सागर मंथन से उत्पन्न हुए थे। इस दिन धन्वंतरी देवता के साथ कुबेर, माता लक्ष्मी, भगवान गणेश और यम की पूजा भी की जाती है। यदि आप भगवान धन्वंतरी को प्रसन्न करना चाहते हैं और अपने घर में सुख समृद्धि पाना चाहते हैं तो उस दिन यहाँ बताए गए तरीकों से धन्वंतरी देवता की पूजा करें, जैसा कि हमारे साथ आचार्य ओंकार मिश्र जी मौजूद हैं। वो आपको बताएंगे कि क्या इसका शुभ मुहूर्त है और कैसे पूजा करनी चाहिए और धन्वंतरी को कैसे मनाना चाहिए। आचार्य जी, बहुत स्वागत है आपका News World India में।
धन्यवाद आपका। जैसा कि भगवान धन्वंतरी का विषय है, भगवान धन्वंतरी भी जो है चौदह रत्नों में से समुद्र मंथन के समय ही निकले थे और उन्हीं के जो है उपासना का एक ऐसा अवसर है कि जिससे कि सभी रोगों की निवृत्ति के हेतु खासतौर से चिकित्सा क्षेत्र के जो लोग हैं वह विशेष रूप से भगवान धन्वंतरी की इस दिन उपासना करते हैं, उनका पूजन अर्चन वंदन करते हैं।
जी।
जहाँ तक आपने मुहूर्त की बात की है, अभिजीत मुहूर्त अपने में एक अद्वितीय है। दोपहर ग्यारह बयालीस से लेकर के लगभग साढ़े बारह बजे तक वृषभ काल है और इसमें जो है एक और समय है सवा छः से लेकर सवा आठ बजे तक का। और गोधूलि मुहूर्त जो है सायंकालीन
जी।
ये पाँच बजे से लेकर के साढ़े पाँच बजे तक का समय है। निशीथ मुहूर्त होता है जो कि मध्यरात्रि साढ़े ग्यारह से लेकर के लगभग साढ़े बारह बजे तक का ये एक विशेष मुहूर्त है। चौघड़िया जो लाभ का है पौने ग्यारह से लेकर के यानी ग्यारह पैंतालीस से बारह बजे तक, और अमृत का है दोपहर को बारह चार बजे से लेकर के एक बजकर के छब्बीस मिनट तक का। उसके बाद में शुभ आ जाता है चौघड़िया का, जो वो है दोपहर दो बज के पैंतालीस से चार बजकर के नौ मिनट तक का।
ठीक है पंडित जी, आपने शुभ मुहूर्त बता दिए कि किस समय हमें खरीदारी करनी चाहिए और क्यों खरीदना चाहिए, इसके पीछे का महत्व भी हम जानेंगे। लेकिन उससे पहले आप ये बताइए कि इसके पीछे की कथा क्या है, क्या पौराणिक कथा है, क्यों यहाँ पर धन्वंतरी को इतना मनाया जाता है, इस दिन क्यों खरीदारी की जाती है, क्यों धातुओं पर इतना ज्यादा फोकस किया जाता है?
देखिए, आज की दृष्टि से भी इस चीज़ को अगर हम समझेंगे तो काफ़ी कुछ हमारी समझ में आ जाएगा।
जी।
एक तो मौसम का जो है संधिकाल होता है,
जी।
एक तरफ गर्मी जो है समाप्त होती है और सर्दी की शुरुआत होती है।
जी।
मौसम की जहाँ संधि होती है, ऐसे संधि अवसर पे ज़्यादातर रोग पनपना शुरू हो जाते हैं।
जी।
खांसी है, जुकाम, मलेरिया इत्यादि जैसी जैसी स्थितियां जहाँ जहाँ हों, तो ऐसे अवसर पर भगवान धन्वंतरी का, और ये संयोग ही है विशेष रूप से कि जिस समुद्र मंथन से भगवती महालक्ष्मी का प्राकट्य हुआ, उसी समुद्र मंथन से ही उन्हीं चौदह रत्नों में भगवान धन्वंतरी भी का भी अभ्युदय हुआ है, उनका भी, और उन्हीं वो त्रयोदशी के दिन हुए, इसलिए उनको जो है हम धनतेरस के रूप में उन्हें मनाते हैं।
ठीक है पंडित जी, बीच में रोक रही हूँ, माफ कीजिएगा।
जी।
धन्वंतरी विष्णु जी के ही एक अवतार माने जाते हैं, एक जन्म माना जाता है, ये इसके पीछे भी एक कथा है।
जी जी। भगवान चौबीस अवतार जो भगवान के हुए उनमें धन्वंतरी भी हैं, भगवान विष्णु के ही अवतारी हैं।
जी।
और अब रही बात आपने जो है धातु इत्यादि का चर्चा की आपने, तो इसमें जो है सोना है, चांदी है, पीतल है, तांबा है, अब तो आजकल तो स्टील चल रही है, तो स्टील का तो नहीं इतना शास्त्रों में वर्णन आता है, लेकिन धातु जो है विशेष रूप से इसमें जरूर कुछ न कुछ थोड़ा बहुत खरीदना चाहिए, यथाशक्ति जैसा हो फिर व्यवस्था हो, वह जो है बड़ा ही फलीभूत होता है, विशेष लाभदायी है।
जी। जी।
और यह जो वर्ष भर तक इसका एक विशेष लाभ लगातार मिलता रहता है।
आचार्य जी, जैसा कि अभी आपने बताया कि ये जो धन्वंतरी है, इनका भी समुद्र मंथन से ही उजागर ये हुए थे, समुद्र मंथन से ही निकले थे। यमराज भी समुद्र मंथन से ही निकले थे और माना जाता है कि इसी दिन दीपदान करना चाहिए यम को।
हाँ, नहीं, यमराज जी का ऐसा वर्णन नहीं है।
जी।
यमराज जी जो हैं भगवान सूर्य के पुत्र हैं और शनि के भाई हैं, और इनका जो है
जी।
दीपदान के संदर्भ में जहाँ तक है, ये त्रयोदशी के बाद में जो चतुर्दशी आती है, उस चतुर्दशी में भगवान, उन्हें भी भगवत संबोधित किया जाता है भगवान रूप से ही, तो उनका भी दीपदान किया जाता है, यम दीपदान बोलते हैं उसको।
जी, उसका क्या महत्व हो सकता है आचार्य जी? क्यों अलग से उनके लिए दीप निकाला जाता है?
कथाएं तो शास्त्रों में हैं अभी थोड़ा सा, लेकिन इसमें जो मैं आपको कहूँ, यम का विशेष ऐसा अवसर है कुछ जिसमें उनके लिए दीपदान का विशेष प्रभाव है, लेकिन समुद्र मंथन से इसका संबंध कदापि नहीं है।
जी, चलिए ठीक है। जैसा कि दिवाली जो है वो पांच पर्वों का अनूठा त्योहार है, इसकी शुरुआत धनतेरस से ही हो जाती है, तो धनतेरस अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है।
जी जी
देखिए, आज के दौर में कोरोना काल चल रहा है, अभी कोरोना पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है, बीते दो सालों से आर्थिक स्थिति भी लोगों की ठीक नहीं है, तो ऐसे में पहले तो सोना चांदी या कुछ धातु लोग खरीदा करते थे, लेकिन आज की जो हालत है लोगों की वो उतनी आर्थिक स्थिति मजबूत नहीं है। तो ऐसे में भगवान कुबेर को, भगवान धन्वंतरी को मनाने के लिए क्या खरीदे जो आसानी से हम खरीद सके, आम जनता खरीद सके?
हाँ, बिल्कुल प्रश्न अच्छा है आपका। बिल्कुल आम जनता भी यदि खरीदती है तो उसकी जगह तांबे के छोटे-छोटे बर्तन कुछ आते हैं जो हमारी पूजा में बड़ा उपयोगी होते हैं, जैसे आचमनी है, अर्घा है, छोटे-छोटे बर्तन हैं जो संध्या इत्यादि करने के प्रयोग में आते हैं, हमारी पूजा में भी आते हैं, उनको ले सकते हैं।
जी। हम्म।
बहुत थोड़े से मुद्रा में आ जाते हैं, बहुत ज़्यादा उनके लिए खर्च नहीं करना पड़ता, वो लाभ ले सकते हैं उतना ही।
जी आचार्य जी, जो भगवान धन्वंतरी हैं वो कलश लेकर प्रकट हुए थे, ऐसा माना जाता है।
जी जी।
उस कलश के पीछे की कहानी क्या है, क्या महत्व है उसका? वो कलश हमेशा भरा रहता है जब भी हम किसी तस्वीर में, किसी मूर्ति में देखते हैं तो।
कहानी तो बहुत बड़ी है और श्रीमद् भागवत कथा में वर्णन आता है, चौदह रत्नों में से धन्वंतरी जिस वक्त भगवान धन्वंतरी उस अमृत कलश को लेकर के प्रकट हुए तो देवता और दैत्यों में संग्राम छिड़ गया पुनः, और संग्राम इतना छिड़ गया कि वह कलश दैत्यों के पास पहुंच गया।
जी। छलकने लगा।
दैत्यों के पास पहुंच गया तो अब देवता बड़े परेशान, बोले जिस उद्देश्य से समुद्र मंथन किया गया वह तो उद्देश्य सारा जो है निष्फल हो जाएगा।
जी।
तो भगवान नारायण ने ही मोहिनी रूप धारण किया और अपनी लीला प्रकट की और उनको दिग्भ्रमित किया दैत्यों को।
जी।
वहां से उन्होंने, कथा काफी बड़ी है, संक्षेप में बता रहा हूं, तो दिग्भ्रमित करते हुए उन्होंने जो है उस अमृत को देवताओं को पिलाया, कुछ राहु इत्यादि भी पी गए जिससे कि उनके लाभ मिल गया।
संक्षेप में बता दीजिए। जी। हम्म।
तो वही अमृत कलश था जो कि उन्होंने इस संसार के कल्याण के लिए उन्होंने इस लीला का उन्होंने एक प्रादुर्भाव किया।
कल्याण के लिए जी। आचार्य जी देखिए, धनतेरस की शुरुआत से ही दिवाली के त्योहार माना जाता है, तो धनतेरस पर खास पूजा कैसे करें?
हाँ, इस दिन जो है प्रातःकाल जितना संभव हो प्रातःकाल उठ करके नित्य कर्म करें अपना, और उसके बाद नित्य कर्म करने के बाद में स्नान ध्यान से निवृत्त होते ही ईशान कोण आपके घर का होगा, ईशान कोण जहां आपका पूजा घर हो उसमें उसकी तरफ मुंह करके बैठ जाएं और अपना आसन लगाएं।
जी। हम्म। हम्म। जी।
और आसन के साथ एक सदग्रस्त के लिए पंचदेव उपासना होती है, जिसमें सूर्य हैं, गणेश हैं, भगवती दुर्गा हैं इत्यादि जो इन स्थान का शिव हैं और विष्णु हैं, इनकी स्थापना करें विधिवत और इनका पूजन करें षोडशोपचार।
हम्म। जी। ठीक है।
और पूजा के समय घर के सभी लोग यदि संभव हो तो एकत्रित हों और बड़ा ही शांति का सुरम्य वातावरण बनाएं, जिससे भगवान धन्वंतरी बड़े ही प्रसन्न होते हैं।
हम्म।
और इन सारी क्रियाओं को ध्यान रखें, पंचोपचार नहीं षोडशोपचार ही करें, जिससे कि लाभ अत्यधिक मिल सके।
जी। हम्म।
अब रही बात प्रारंभ कैसे करें, तो सबसे पहले आचमन करें और आचमन के बाद में उन देवताओं को आचमन कराएं, उनको स्थान दें, उनको स्नान कराएं। उसके बाद वस्त्र इत्यादि आभूषण उनको अर्पित करें। गंध, गंध कहते हैं चंदन को, तो गंध है, पुष्प हैं, धूप दीप नैवेद्य आचमन इत्यादि, तांबुल इत्यादि को उन्हें अर्पित करते हुए बड़े भाव से उनसे संबंधित आपके पास जो भी स्तोत्र हो उनका पाठ करें और जो बन सके भेंट जरूर चढ़ाएं।
जी। जी।
बिना भेंट के कोई भी देवता प्रसन्न नहीं होता।
ठीक है।
और धूप दीप चला करके मस्तक पर हल्दी, और हाँ एक बात और है बड़ी महत्वपूर्ण जो बहुत कम मिल, मिल पाएगी आपको, चंदन जो हम मस्तक पे लगाते हैं उनमें से हमें उसका कुछ भाग हमें अपने कंठ पर लगाना चाहिए।
जी। उसका क्या लाभ हो सकता है पंडित जी?
उसका लाभ जो है तो गुरु प्रबल होता है और हमारी वाणी और मस्तिष्क जो है दोनों ही काफ़ी विशेष रूप से फलदायी लाभ लाभदायी होते हैं और हमारे जो नकारात्मक शक्तियां हैं वो हमसे दूर रहती हैं, उसका प्रमुख लाभ यह है।
हम्म। जी।
और इस तरह से उन्हें कुमकुम चावल चढ़ा करके फल इत्यादि चढ़ाएं। और पूजा की कुछ लोग जो है अनभिज्ञ होते हैं कि पूजा में जो हम प्रयोग करना चाहिए हाथ, पहले तो सीधा हाथ और सीधा में भी इस अंगुली का प्रयोग बहुत आवश्यक है, इसको कहा जाता है अनामिका।
जी।
ये तो कदापि नहीं करना चाहिए, कुछ लोग अनभिज्ञ होते हैं। ये है तर्जनी। तर्जनी क्या तो हमेशा ही जो है लड़ाई झगड़े इत्यादि के नेगेटिव कार्यों को कराती है, लेकिन सकारात्मक जो है यह है अनामिका।
जी।
अनामिका अंगुली का प्रयोग करेंगे तो चंदन, कुमकुम, अबीर, गुलाल, हल्दी इत्यादि जो है आ, से षोडशोपचार से उनका पूजन करें। और पश्चात में भगवान को इसी प्रकार से भेंट जरूर चढ़ाएं, दक्षिणा इत्यादि, जिससे कि भगवान की जो है प्रसन्नता बनी रहे, हमें हमेशा आशीष बना रहे।
और पूजा के बाद जो खास प्रसाद होता है, भोग किस चीज का लगाएं, क्योंकि वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है।
हाँ, भोग में जो है वैसे तो आपको बताऊं कि इसमें मिष्ठान यदि घर का बना हुआ होता है तो ज़्यादा श्रेष्ठ है, अपने हाथों के द्वारा बनाएं।
जी।
और यदि अब परिस्थिति ऐसी है नहीं हो पा रहा है तो बात अलग हो गई, नहीं घर में कोई अच्छी मिठाई तैयार करें आप, उसे भाव से चढ़ाएं तो आप बड़ा ही फलीभूत होता है।
हम्म। चलिए ठीक है आचार्य जी, जैसा कि आप लगातार पूजा के बारे में बता रहे हैं और खास पूजा के बारे में आपने हमारे दर्शकों को बताया है, इसके अलावा और क्या कुछ आज के दिन खास कर सकते हैं? क्योंकि बहुत लोग ऐसे होते हैं कुछ भी नया शुभ करना हो, कुछ भी कारोबार का शुरुआत करनी हो, नई गाड़ी लेनी हो, नया घर लेना हो, तो धनतेरस वाले दिन को बहुत ही शुभ माना जाता है।
हाँ बिल्कुल, शुभ कार्य में देखिए गृह प्रवेश, नई गाड़ी, नया मकान और आपकी जो बिजनेस से संबंधित जो आपके रजिस्टर हैं, बही खाता है, नई कलम, इन सब का भी विशेष पूजन उस वक्त उस समय में फलदायी होता है। और इस अवसर का पूरा पूरा भरपूर हमें लाभ लेना चाहिए।
इसके अलावा और क्या कुछ कर सकते हैं पंडित जी?
वैसे तो विधान तो जो है इनका पूजन के साथ साथ में हमें नवग्रह, षोडश मातृका पूजन, आ, इनका भी हमें स्थान इनको भी देना चाहिए और तभी हमारी पूजा सफल होती है।
जी, तो इस दिन अकेले कुबेर की पूजा करें या माँ लक्ष्मी की भी मूर्ति साथ में होनी चाहिए?
महालक्ष्मी का पूजन का विधान वैसे तो इसमें धन त्रयोदशी में तो नहीं है, लेकिन धन की लक्ष्मी है ये।
हम्म। हम्म।
धन्वंतरी शब्द से धन त्रयोदशी बना है, न कि धन की लक्ष्मी से धन तेरस बना है।
जी।
तो इसलिए यहाँ पर धन्वंतरी प्रमुख हैं। धन की लक्ष्मी का अवसर तो जो है दीपावली के अवसर पे ही है, उनका विशेष पूजन जन। हाँ, इतना जरूर है कोई अपना कोई साधना करना चाहता है विशेष रूप से तो आप धन त्रयोदशी की रात्रि को भी लाभ ले सकते हैं, चतुर्दशी का भी लाभ ले सकते हैं और विशेष जो है दीपावली की रात्रि का लाभ ले सकते हैं।
पंडित जी एक और सवाल यहाँ पूछना चाहूंगी, जैसे कि अब लगातार जैसे पटाखे जलते हैं दिवाली के मौके पर तो बहुत ज़्यादा प्रदूषण होता है, ऐसे में वातावरण भी बहुत ख़राब होता है, कई तरह की बीमारियां भी फैलती हैं। तो ऐसे में अब ग्रीन दिवाली मनाने का जो रिवाज़ है वो बहुत ज़्यादा ट्रेंड में आ गया है, लोग जो है ग्रीन दिवाली ज़्यादा मनाना चाहते हैं। तो ऐसे में आप क्या एक खास मैसेज देना चाहते हैं, खास संदेश कि लोग किस तरह से दिवाली मनाएं? क्योंकि अब हम एक बार फिर से, जैसे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहते हैं कि वोकल फॉर लोकल बने, तो मिट्टी के दिए कहीं ना कहीं गुम हो गए हैं, तो एक बार फिर से वो हमें मार्केट में नजर आते हैं, उनका क्या खास महत्व होता है? क्योंकि अब हम लाइटों को पीछे छोड़ रहे हैं, वापस दियों पर आ रहे हैं।
वास्तविकता तो यही थी कि भगवान राम जब आए थे अयोध्या में लंका से रावण को मार के, प्रसन्नता में उनकी दीपक जलाए गए थे, न कि मोमबत्तियां या लाइटें। वास्तविकता तो यही है। और उन दीपकों से हमें कई एक लाभ हैं। हमारे जो बेचारे, जो तबका बेरोजगार है, जिनको वो कार्य करता था, गोलक बनाता था, दीवा दीपक बनाता था, हमारे लिए घड़े बनाता है, तो उनको एक तो रोजगार मिलता है और भगवती लक्ष्मी की प्रसन्नता जितनी दीपक के जलाने से होती है उतनी आपकी मोमबत्ती या लाइटों के जलाने से नहीं हो सकती है।
जी,
तो ठीक है,
यानी दियों का भी अल, अलग स्थान है पूजा में।
बिल्कुल है, बिल्कुल है। हम भी आज भी जब भी पूजन इत्यादि कराते हैं और हमारे जो शिष्य लोग भी हैं तो उसमें कम से कम 21 दीपक अलग से रखवाते हैं। हम तो दीप पूजन भी कराते हैं।
ठीक है आचार्य जी, एक और चीज़ यहाँ पूछूंगी कि बहुत लोग ऐसा करते हैं कि घी का दिया ना जलाकर सरसों के तेल का दिया जलाते हैं, क्या ज़्यादा प्रभावशाली रहता है, घी का दिया या तेल का दिया? कौन सा शुभ ज़्यादा माना जाता है?
नहीं, सरसों के तेल का दिया तो अपनी जगह है, लेकिन घी का दिया, घी का दिया गौ घृत जिसको कहा जाता है, भैंस घृत नहीं कहा जाता है, तो गौ घृत होना चाहिए, वो भी देसी गाय।
जी जी।
देसी गाय का यदि हमें लाभ लेना है तो देसी गाय के घी को जो है उसका हमें दीपक जलाना चाहिए। और सरसों के तेल का अपना एक स्थान है और ख़ास तौर से यम दीप दान जो होता है उसमें सरसों के तेल का विशेष विधान है।
चलिए ठीक है आचार्य जी, आखिर में एक और सवाल ये है कि जो धन्वंतरी जी की पूजा होती है, विशेष तौर पर घर की महिला करे या पुरुष करे?
कोई किसी से छोटा तो है नहीं, दोनों को करना चाहिए मिलके, सारे परिवार को करना चाहिए।
जी।
छोटे बच्चों को भी शामिल करें, अपने से बड़े बुजुर्गों को शामिल करें, संयुक्त परिवार बन करके उस कार्य को करें, धार्मिक कार्य को, जिससे कि आपकी उन्नति होगी और आप सफलता की ओर आगे बढ़ेंगे।
ठीक है आचार्य जी, और कल जो समय है यानी कि धनतेरस का जो दिन है, उस दिन खास मुहूर्त क्या है जिस मुहूर्त में हमको खरीदारी करनी चाहिए?
वो पूर्वत अभी बताया भी था, संभवतः आप थोड़ा सा स्मरण करेंगे तो याद आ जाएगा।
जी।
बताए अभी दर्शकों को बताया जा चुका है।
या दोपहर का समय जो है वो विशेषतर लाभकारी रहेगा बहुत ज़्यादा।
अभिजीत मुहूर्त अपने में सर्वश्रेष्ठ है।
इसके अलावा कोई खास एक मंत्र हो, उपाय हो?
जो निरोगता के लिए तो धन्वंतरी भगवान की पूजा की जाती है। धन्वंतरी भगवान के मंत्र इत्यादि के बारे में ऐसा जो है सिर्फ आयुर्वेद के ग्रंथों में तो वर्णन हो सकता है, लेकिन अभी हमारे जो उपासना पद्धति में उसमें ऐसा इस तरह का वर्णन नहीं आता है।
चलिए ठीक है आचार्य जी, बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो किस तरह से धन्वंतरी महाराज की पूजा करनी चाहिए, किस मुहूर्त में करनी चाहिए, तमाम बातें आचार्य जी ने आपको बताई हैं। उम्मीद है कि आप सभी लोगों को इससे बहुत लाभ होगा और शुभ धनतेरस आपके लिए भी और हमारे लिए भी। फिलहाल के लिए धन्यवाद।
धन्यवाद।